इतना वियर्ड चेहरा लेके मैं बाहर कैसे निकलूं, मैं ऑफिस में कैसे जाऊं, अपने रिश्तेदारों से कैसे मिलूं। ये चेहरा देख रहे हो, मेरी आंखें देखिए, ये थोड़ी सी करीब से देख लीजिए, ये पूरा फोरहेड आप देख रहे हो दोस्तों, सूजन आ चुकी है, आईब्रोज में सूजन है, आंखों के जो अंडर आए है वो सूज गया है। यहाँ पे लिटरली ऐसा लग रहा है जैसे पानी जैसा कुछ है। यहाँ पे देखिए साइड में सूज चुका है, ये साइड देख लीजिए सूजन आ चुकी है। दोस्तों आपको जो एनेस्थीसिया दिया जाता है, जो एनेस्थीसिया दिया
लिए आपने ये है hair transplant का एक छोटा सा साइड इफ़ेक्ट जो कि आपको देखने को मिल रहा है, राइट। ये इसको साइड इफ़ेक्ट नहीं कह सकते हो क्योंकि ये जो है परमानेंटली नहीं होता है, कुछ समय के लिए होता है। ये होता क्यों है तो देखो, सबसे मतलब एक एनेस्थेसिया जो है करके एक मेडिसिन भी दिया जा सकता है या फिर मतलब आपको इंजेक्शन लगाया जा सकता है आपकी hair transplant के दौरान, यानी कि जब आपकी सर्जरी होती है उस टाइम पे जो है आपको इंजेक्शन दिया जाता है ताकि पेशेंट को पेन ना हो और पेशेंट जो है अपने सबकॉन्शियस माइंड को जो है पूरी तरीके से कंट्रोल में रखे और अपने जो है थोड़ा सा भी पेन हो तो अपने जो है अपने हाथों को और या फिर मतलब कह सकते हो कि अपने पूरी बॉडी को जो है वो एक सुन्न कर देता है, जिससे जो है पेशेंट को ये महसूस नहीं होता है कि हमारे सर के ऊपर कोई मतलब सुइयां चुभो रहा है, राइट। तो इस तरीके का कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकता है और भी साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं ट्रांसप्लांट के दौरान या फिर मतलब ट्रांसप्लांट के बाद में। ये भाई हैं पूना के जिनका नाम है मयूर, इन्होंने कई एक बार ट्रांसप्लांट करवाया है। हालांकि जब उन्होंने पहली बार ट्रांसप्लांट करवाया था तब इस तरह के कोई साइड इफ़ेक्ट उनके देखने को नहीं मिले थे, लेकिन इन्होंने कई एक बार ट्रांसप्लांट कराया है, उसके बाद में ये जो है ट्रांसप्लांट देखने को मिले, यानी कि साइड इफ़ेक्ट देखने को मिला है थोड़ा सा, राइट। तो इस तरीके के कुछ वॉमिटिंग वगैरह, आपकी चेहरे मतलब आपकी चेहरे पे सूजन या फिर मतलब आपकी जो है रेडनेस दिख सकती है आपकी हेड पे, राइट, जहाँ पे आपका ट्रांसप्लांट हुआ है। तो इन चीज़ों से जो है आपको घबराना नहीं है। अगर आप hair transplant करवाने की सोच रहे हैं तो ये एक अच्छा जो है अच्छा हो सकता है कि अगर आपका बॉल्डनेस ज़्यादा है तो आप hair transplant के साइड में जा सकते हो। तो बात करते हैं traya, राइट, traya बेहतर है या फिर मतलब ट्रांसप्लांट? तो मैं ट्रांसप्लांट को ही सजेस्ट करूंगा। अगर आपका हेयर बॉल्डनेस आपका ज़्यादा हो चुका है, यानी कि आपका गंजापन ज़्यादा हो चुका है, तो आप ट्रांसप्लांट की जगह पे जाओ, ना कि आप traya की तरफ जाओ, क्योंकि traya जो है आपके बालों को, अगर आपके बाल थिन हो चुके हैं, आपके बालों को थिक कर सकता है, लेकिन अगर आपका बॉन्डनेस यानी कि बिल्कुल सर आपका गंजा हो चुका है, यानी कि चिकना हो चुका है, तो वहाँ पे जो है traya आपके वर्क नहीं करेगा, ये सीधी सी बात है। अगर आप traya लेने से की सोच रहे हो तो traya आप मत लेना अगर आपका सिर बहुत ज़्यादा गंजा हो चुका है, यानी कि चिकना हो चुका है। जहाँ पे आपके बाल हैं ऑलरेडी लेकिन वो ग्रो नहीं हो रहे हैं, बहुत छोटे छोटे बेबी हेयर हैं, तो आप traya ले सकते हो, traya उसमें वर्क करेगा, अच्छा काम कर सकता है traya, राइट। लेकिन traya के कोई साइड इफेक्ट देखने को अभी तक नहीं मिले हैं। traya से बस थोड़ा सा साइड इफेक्ट ये है कि मतलब आपको थोड़ी सी खुजली, इचिंग जो है देखने को मिल सकती है। मेरे को मतलब 2 मंथ हो चुके हैं कंप्लीट, यानी कि मेरे को ट्राई यूज़ करते हुए, लेकिन मुझे कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिला है। अगर आप traya यूज़ करना चाहते हो तो सबसे मेन बात यही है कि अगर आपका थोड़ा सा हेयर फॉल स्टार्टिंग में हुआ है तो आप जो है traya को ले सकते हो अपने बालों को अच्छा करने के लिए। अगर आपका गंजापन ज़्यादा हो चुका है, राइट, तो आप traya को बिल्कुल मत लीजिएगा, क्योंकि इससे जो है आपका टाइम वेस्ट होगा और आपके पैसे भी बर्बाद हो जाएंगे, लेकिन आपके बाल जो गिर चुके हैं वो वापस नहीं आएंगे traya के थ्रू, राइट। ना ही कोई भी मिनोक्सिडिल यूज़ करने पे आपके बाल आ सकते हैं, राइट, क्योंकि जहाँ पे जो है बिल्कुल खाली हो चुका है सर, चिकना हो चुका है, वहाँ पे आपके बाल कभी नहीं आएंगे, चाहे आप मिनोक्सिडिल यूज़ कर लो कितना भी, राइट, क्योंकि मिनोक्सिडिल भी आपके सर में जो है को इंक्रीज़ करता है, ब्लड फ्लो बढ़ाता है, ताकि जो आपके बाल हैं जो थिन हो चुके हैं, जो बेबी हेयर्स हैं वो इम्प्रूव नहीं हो रहे हैं, जो ग्रोथ नहीं हो रही है उनकी, तो उनकी जड़ों को जो है अच्छे से जो है न्यूट्रिशन मिलेंगे और वहाँ पे जो है ब्लड फ्लो होगा, तो वो हेयर जो आपके थिन हो चुके हैं वो थिक हो सकते हैं, बड़े हो सकते हैं, ग्रोथ अच्छी हो सकती है, इम्प्रूवमेंट देखा जा सकता है, बस ये हो सकता है, राइट। अदरवाइज आप सोच रहे हो कि मतलब बिल्कुल गंजेपन में जो है चिकने सर में जो है आप ट्राई यूज़ करने की सोच रहे हो तो मत लेना, क्योंकि इससे कोई बेनिफिट आपको देखने को नहीं मिलेगा। बस यही वीडियो थी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना।